गेहूँ के आटे और गुड़ को मिक्स करके आज मैंने ये गुलगुले बनाए हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनता है ये। और इसको आप बना के दो से तीन दिन तक रख के खा भी सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है और टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा आता है। तो चलिए इसको बनाते हैं। इसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा बाउल लिया है, इसमें मैंने दो कटोरी गेहूँ का आटा डाला है। मेज़रमेंट के लिए आप एक ही कटोरी या कप का इस्तेमाल करें। सवा कटोरी इसमें मैंने गुड़ का बुरादा डाला है, तो दो कटोरी गेहूँ के आटे में मैंने सवा कटोरी गुड़ का बुरादा डाला है। आप इसकी जगह पे चीनी भी डाल सकते हैं, पर यह गुड़ में बहुत ही अच्छा बनता है। एक तिहाई इसमें हम सूजी डालेंगे, तो आधी कटोरी से भी कम सूजी डालेंगे और आधा कटोरी इसमें नारियल का बुरादा डालेंगे। इन सबको पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें चार से पाँच इलायची को दरदरा कूट के डालेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका घोल बनाएंगे, तो पानी इकट्ठा नहीं डालें, नहीं तो ये या तो बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा या फिर इसमें लम्स आ जाएंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक घोल बनाएंगे और आप घोल देख सकते हैं कि किस तरीके का है। बिल्कुल इसी तरीके का इसका घोल होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा पतला ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा। तो इस घोल को देखिए मैंने यहाँ पे बना लिया है और इसको 10 मिनट तक अच्छे से एक ही डायरेक्शन में फेंट लें ताकि ये अच्छे से फूल जाए। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि अगर जल्दी नहीं है बनाने की तो आप इसको आधे घंटे के लिए ढक के छोड़ दें, और अगर जल्दी है बनाने की तो फिर भी इसको 15 मिनट के लिए रेस्ट दें आप, और नहीं तो आधे घंटे के लिए आप इसको छोड़ दें ताकि सूजी जो है वो अच्छे से फूल जाए। आधा घंटा इसको रखे हुए हो गया है। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा ये घोल हो गया है और सूजी भी बहुत अच्छे से फूल गया है। तो इसको मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ क्योंकि सरसों के तेल में ये काफ़ी अच्छा बनता है। अगर आपको सरसों का तेल नहीं पसंद है तो आप घी या रिफाइंड में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, मीडियम गर्म करना है। और पहले एक छोटा सा डो डाल के देख लिया, अगर डो तेल के ऊपर आ जा रहा है तो बैटर बिल्कुल परफेक्ट है। और ये तेल में डालते ही अगर बिखर जा रहा है तो इसमें एक दो चम्मच आटा और डाल दें। छोटे छोटे साइज़ में ऐसे इस तरीके से बैटर को हाथ में ले और बहुत ईजिली इसको डालते जाएं। मीडियम फ्लेम पे इसको पकाएंगे, बहुत हाई फ्लेम पे नहीं पकाएंगे। और डालते के साथ इसको बिल्कुल भी ना चलाएं, एक दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। जैसे जैसे ये गुलगुले पकने लगते हैं अपने आप ही तेल के ऊपर ये तैरने लगते हैं। और देखिए ये कैसे फूलने लगे हैं, तो बिल्कुल जैसे बड़े पुए होते हैं ठीक उसी तरीके से ये छोटे-छोटे पुए के शेप में बनते हैं और अपने आप ही ये बहुत अच्छे गोलगप्पे की तरह फूलने लगते हैं। बस इसका एक ही ध्यान रखना है कि इसको हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं पकाना है, लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाएं ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक जाए। और थोड़ा सा इसका कलर जो है इस तरीके का ही रखें, बिल्कुल सफ़ेद ना बनाएं इसको, बिल्कुल इस तरीके का गोल्डन होने तक इसको फ्राई कर लें। और जैसे ये इस कलर में हो जाए इसको निकाल लें। तो पाँच से छः मिनट एक बार में फ्राई करने में लग जाता है। और सारे गुलगुले को इसी तरीके से फ्राई कर लें। आप फ्राई करने के बाद इसको दो से तीन दिन तक रख के खा सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है।
और देखिए जब इसको फ्राई करके खाएँगे तो ये बिल्कुल क्रिस्पी लगता है खाने में। और जैसे ही एक दो घंटा हो जाता है ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। थोड़ा सा मैंने इसके ऊपर नारियल का बुरादा डाल दिया है, तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें।